आज बात करनी बहुत जरूरी है खालिस्तानी आतंकियों की पनाहगाह कनाडा की चाल चरित्र और चेहरे की खुलकर आज सबके सामने आ गया व्यूअर्स। संडे को यानी रविवार को ब्रैम्पटन में हिंदू सभा मंदिर में हिंदू श्रद्धालुओं पर खालिस्तानी आतंकियों ने हमला बोल दिया। लाठी डंडों से सबको पीटा गया, भारत के खिलाफ नारेबाजी हुई, तिरंगे का घोर अपमान किया गया और जब कार्रवाई की बारी आई तो आरोप है कि कैनेडियन पुलिस ने हिंदुओं को ही अरेस्ट कर लिया, हिरासत में ले लिया। इसके बाद सरे काउंटी में भी एक हिंदू मंदिर को निशाना बनाया गया, वहां भी ब्रैम्पटन वाली कहानी को दोहराया गया। कनाडा में हिंदू तीसरा बड़ा धर्म है, वहां करीब 2.3% आबादी हिंदुओं की है और यह संख्या खालिस्तानियों से काफी ज्यादा है। और इस हमले ने हिंदुओं को समझा दिया कि साथ रहोगे तो जीते रहेंगे और बटेंगे तो कटेंगे। ये मैं नहीं कह रहा, ये नारे ब्रैम्पटन के हिंदू सभा मंदिर में लगाए गए। लेकिन भारत में इस नारे पर जमकर पॉलिटिक्स हो रही है। इस नारे को राजनीतिक, सांप्रदायिक और ना जाने क्या-क्या कहा जा रहा है। लेकिन कनाडा में रह रहे हिंदुओं को आज समझ आ चुका है कि हिंदुओं का एकजुट रहना कितना आवश्यक है, क्योंकि जिन लोगों ने 3-4 पीढ़ियां कनाडा में बिता दी हैं उन्हें आज वहां मारा जा रहा है, पीटा जा रहा है। पुलिस की कार्रवाई भी उन्हीं के खिलाफ हो रही है। इससे आप तुष्टीकरण का कैनेडियन वर्जन भी कह सकते हैं, क्योंकि Justin Trudeau को खालिस्तान समर्थकों के वोट चाहिए और इसके लिए ट्रूडो दुनिया भर में बदनामी के बावजूद खालिस्तानियों को पाल रहे हैं। भारत में भी तुष्टीकरण की बीमारी ने वोट बैंक वाली पॉलिटिक्स को जन्म दिया है था और अब हिंदुओं को में जातियों वाली दरार को गहरा कर दिया है। सत्ता सुख पाने की कोशिश हो रही है। ऐसे में क्या हिंदुओं से एकजुट रहने की अपील करना कॉम्युनल नारा है? कश्मीर में हिंदुओं को अपने ही देश में विस्थापित होना पड़ा, पाकिस्तान में हिंदुओं का कत्लेआम हुआ पार्टीशन के दौरान, और अब बांग्लादेश में जो कुछ हिंदुओं के साथ हो रहा है क्या वो किसी से छिपा हुआ है व्यूअर्स? इसलिए हिंदुओं को अब एकजुट होकर जीने की आदत डालनी होगी, ऐसा नारे लगाए जा रहे हैं, ताकि फिर कोई उनके साथ वैसी हरकत ना कर पाए जैसा उनके साथ आजकल कनाडा में हो रहा है। क्योंकि एकता में बड़ी ताकत है, बचपन से से सिखाया जाता है, क्योंकि एकता जो है वो आपको मजबूत करती है और बंद मुट्ठी तो लाख की, खुल गई तो खाक की, ऐसा आमतौर पर बड़े बुजुर्ग कह के गए हैं। तो बड़े बुजुर्गों ने भी कुछ सोच समझ के कहा होगा। आपका बहुत बहुत धन्यवाद।